स्वागत है आप सभी का civil site knowledge में। आज मैं बताने जा रहा हूँ घर का नक्शा कैसे बनाएँ। ऑफर पीरियड में जो कमेंट आया था उस कमेंट के अकॉर्डिंग बहुत ही शानदार नक्शा है, घर का प्लान है, आप देख सकते हैं। ओके, जो कमेंट आया था, जो उनका डिमांड है उसके अकॉर्डिंग ये पूरा प्लानिंग किया गया है। video लास्ट तक देखें। मेरा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप civil site knowledge को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फिर प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। ओके, चलिए इनका मैं प्लानिंग बताता हूं आपका। पहला नंबर आप जान लीजिए इसका डायरेक्शन, किधर कौन सा डायरेक्शन है, किधर मेन गेट प्रोवाइड किया गया है, ये आप जान लीजिए। ओके, पहले देखिए ये नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट डायरेक्शन। पच, पचास फीट लंबाई है और चालीस फीट चौड़ाई है, दो हज़ार square feet में ये मैं प्लानिंग किया हूँ। मेन एंट्रेंस जो है, मेन गेट जो प्रोवाइड किया गया है, यहाँ से वेस्ट और साउथ के कॉर्नर पे मैं मेन गेट प्रोवाइड किया हूँ। आप चाहें तो आप थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर सकते हैं। ओके, जैसे ही हम मेन गेट से इंटर करेंगे तो आपका ये car parking के लिए स्पेस है बारह बाई सोलह फीट, ये जबकि सफिशियंट है, आप कार पार्क कर सकते हैं। minimum dimension car parking के लिए कितना छोड़ा जाए, एक मैं प्रैक्टिकल कार को मेजरमेंट करते हुए एक video बना दिया हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप देख लेंगे कि एक्चुअली में 16 फीट में आप car parking कर सकते हैं या नहीं। साथ में बाइक भी पार्क कर सकते हैं। देखिए यहाँ बाइक के लिए अलग मैं बना दिया हूँ। ओके, और फ्रंट में आपको 14 बाई 10 फीट 4 इंच का गार्डन मिलेगा। ये पूरा गार्डन कर सकते हैं, गार्डन प्लांट लगा सकते हैं। प्लस में ये इधर भी आएंगे तो पाँच बाई ग्यारह फीट ग्यारह इंच में आपको ये भी मिलेगा। डायमेंशन आप थोड़ा अपने अनुसार चेंज कर सकते हैं, लेकिन प्लानिंग आप ऐसे रखें तो बेस्ट है। पूरा जो भी है एकदम वास्तु के अकॉर्डिंग ये प्लानिंग किया गया है। हंड्रेड परसेंट अगर वास्तु खोजिएगा किसी भी घर में तो आपको नहीं मिल पाएगा, कुछ ना कुछ आपको कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। ओके, देख लीजिए इस आउटर वाल जितने भी हैं, देखिए आउटर वाल है ये आपका आठ इंच का है और इनर जो वाल है आपका चार इंच का भी है और आठ इंच का भी है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जब भी वाल का थिकनेस डिसाइड आप करेंगे कैसे, आपके एरिया में ब्रिक का साइज कितना है उसके अकॉर्डिंग वाल का थिकनेस आप डिसाइड कीजिएगा। ओके, अब देखिए ये जो car parking है, यहाँ से हम हॉल में, हॉल कम डाइनिंग रूम है, यहाँ मैं आपको यहाँ से इंटर करेंगे। ये मेन डोर मैं प्रोवाइड किया हूँ, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिए, चौदह बाई बीस फीट यानी कि चौदह फीट ऐसे आपका चौड़ाई हो गया अब बीस फीट आपका लंबाई हो गया। ये बहुत बड़ा डाइनिंग रूम है। ओके, आप चाहें तो इसमें सेपरेट कर सकते हैं, डाइनिंग अलग और, और हॉल अलग कर सकते हैं। ओके, जस्ट इसी से हॉल से ही अटैच है किचन। किचन का जो डायरेक्शन है आप देख रहे हैं ईस्ट और साउथ के कॉर्नर पे है, ये देखिए आप। ओके, ग्यारह फीट इंटू सॉरी ग्यारह फीट छः इंच इंटू आठ फीट का ये किचन है। बहुत बड़ा ही किचन है, किचन का भी साइज कम नहीं है, एज पर रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है। ओके, फिर जैसे ही हॉल से अटैच है स्टडी रूम, देखिए एक सेपरेट किया गया है स्टडी रूम, ये स्टडी रूम है और प्लस में कंबाइंड टॉयलेट यहाँ पे सात फीट सात इंच इंटू चार फीट का ये टॉयलेट प्रोवाइड किया गया है। साथ में यहाँ पे देखिए स्टेयर प्रोवाइड किया गया है, यू शेप में स्टेयर प्रोवाइड किया गया है यहाँ पे हॉल से ही। ओके, अब देखिए तीन बेडरूम आपको मिलेगा यहाँ पे। बेडरूम का भी साइज देख लीजिए, ये जो कॉर्नर में बेडरूम है, नॉर्थ और ईस्ट के कॉर्नर में बेडरूम है जो, ओके, यहाँ पे आपका बारह फुट चार इंच इंटू तेरह फुट, सॉरी ये जो है यहाँ पे टॉयलेट है, ये टॉयलेट नहीं है, मैं आपको मिस्टेक से आ गया है क्योंकि इस कॉर्नर पे आप टॉयलेट प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। यहाँ छोटा सा इस रूम में अगर मान लीजिए पूजा रूम प्रोवाइड कर सकते हैं, टॉयलेट आप यहाँ पे प्रोवाइड नहीं करेंगे। ओके, इसी से बालकनी है आपका, एक बालकनी यहाँ पे बारह फुट दस इंच इंटू चार फुट का बालकनी। साथ में आप देख रहे हैं ये कबोर्ड है। ओके, आप रैक रख सकते हैं यहाँ पे, ये दो फीट का जो जगह मैं छोड़ा हूँ, दो दो चार फीट का, ये रैक रख सकते हैं दोनों बेडरूम में, अलग से आपको बनाने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करा सकते हैं। साथ में यहाँ पे आइए, एक और बेडरूम आइए, बारह फीट चार इंच तेरह फुट का ये है, इसका बालकनी ये है, यहाँ भी कबोर्ड यहाँ यूज कर सकते हैं, चाहे तो आप इस एरिया में रैक रख सकते हैं या तो यहाँ पे टॉयलेट बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। और साथ में एक मास्टर बेडरूम मैं प्रोवाइड किया हूँ, यहाँ पे देख रहे हैं बारह फीट बाई सोलह फीट, क्या साइज है, बड़ा साइज मैं प्रोवाइड किया हूँ मास्टर बेडरूम का बारह बाई सोलह। और यहाँ पे अटैच टॉयलेट यहाँ पे मिलेगा कंबाइन, और साथ में बालकनी भी आपको मिलेगा यहाँ पे। ओके, इस तरह मैं प्लानिंग किया हूँ, आप चाहे तो प्लानिंग में कुछ चेंजिंग ला सकते हैं। इसका अगर आप थ्री डी व्यू देखते हैं तो आप देख लीजिए थ्री डी व्यू कितना सुंदर प्यारा सा लग रहा है ये आपका घर। अगर ऐसा आप घर बनाते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको पसंद नहीं आएगा। रियली में जब आप घर बनाएंगे तो बहुत ही खुश होंगे, क्या प्लानिंग है। ओके, आप चाहें तो कुछ अगर प्लानिंग में आपको सुझाव देना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। आप यहाँ से देख लीजिए चारों तरफ बैक फ्रंट साइड सब टॉप से भी देख लीजिए, आप अपने अनुसार कलर चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे गार्डन के लिए मैं स्पेस दिया हूँ। जब गार्डन आप फ्रंट में रखते हैं ना, तो जो आपके यहाँ कभी भी गेस्ट आते हैं तो उनका भी दिल आप जीत लेते हैं कि क्या प्लांट के लिए इन्होंने गार्डन के लिए जगह छोड़े हुए हैं और उनके मन में आता है कि शायद मैं भी ऐसा ही घर बनाऊंगा कि सामने फ्रंट में गार्डन एरिया हो। दस फीट चार इंच चौड़ाई है, मैं आपको बता दूं ये रूम से कम चौड़ाई नहीं है ये। यहाँ पे जब बनाएंगे ये डायमेंशन में प्रोवाइड किया हूँ, पूरे पूरे में आप गार्डन लगा सकते हैं। ओके, car parking ये अलग, अलग से आपका जगह स्पेस दिख ही रहा है, साथ में car parking bike parking कर सकते हैं। देख रहे हैं टॉयलेट, स्टेयर, फिर हॉल आ गया, फिर स्टडी रूम हो गया, फिर ये आपका किचन हो गया। यहाँ पे देखिए कॉर्नर पे किचन हो गया, ये आपका स्टडी रूम, ये bedroom one, bedroom two, okay, bedroom three, master bedroom. तो आप देख लीजिए कितना शानदार प्लानिंग है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट video में।